तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कैलकुलेसा और नमबर आफ पार्टिकल इन क्यूबिक यूनिट सेल या कियूबिक क्रिस्टल सिस्टम ठीक है तो हमने लाज्ट वीडियो में बात किया था कि जो अगर कोई आटम्स है अगर वो सेंट कॉर्णर पर प्रजेंट है तो इसक हम लोग लाश्ट में देखें इसको जब हो जाएगा कोईशन तो हम देखेंगे किस टाइब के कोईशन जो है सिबसी बूर्ड में कोईशन पूशे गए हैं और प्रिविस सेर के कोईशन को भी हम से साल्व करेंगे तो इस्टार करते हैं यहां पर देखिए आपका कैलकुल सेर हम अगर बात करें तो इसमें बताया गया था कि नंबर इसमें जो पॉर्ड ओता है तो अगर हमारे पास सपोर्टे यह यह स्टार्वल में आगर देके तो अकर महाँ जीन प्रऑन से यह से सिंपल थाहन नम्बर आप पर्रेजेंट होते हैं और प्रजेंट होते हैं तो यह जो होता है Jogen एंट्स होता है वह कितने एट इनके से स्रांड़े वोता है छपी साद सकते हैं इसका कंट्रोबुशन कितना हो जाएगा लों दर टीन और यहां कर द द लिपसेंश्ट तो आप लीचव मतले आप दास लिए ainda है वह एकोष्ट कोष्ट होते हैं सब्सक्राइब टो जो जो होते हैं अगर कोष्ट है तो ऐसको सब्सक्राइब प्रेजन्ट होंगे कहां पर कार्णर पर तो इसका कांटिपूशन कितना हो जाएगा ठीक है तो यह आप इसको ग्राफ को ज़रूर ड्राफ ड्रा कर लेंगे अगर को देखें एक्जाम में कोई भी आपको टॉपिक अगर पूचता है या कह सकते हैं डिफाइन करने के लिए तो इसकेस में अगर आपको पॉसिपलीटी है कि हां वहाँ पर हम इस्ट्रेक्शन द्रा कर सकते हैं तो यहां पर कोसीज करिए थी थी तो यहां क्यों करके सकते हैं तो नंबर आप अटम्स इए सिसी ठीक है तो इस क्या हो जागे हमारे पास गॉने हो कितने हो जाएगा item का ठीक है तो कितने corner है 8 corner है तो इसका 1 हो जागा कितना हो जागा आपका 1 हो जागा तो हम कह सकते है in a simple cubic unit cell the number of item is 1 ठीक है तो यहां भी लिए सकते है therefore therefore the number of item the number of item in SCC equal to 1 ठीक है अब उसके बाद देखिए आपका दिया हो है आपका BCC दिया हो ठीक है body centered cubic unit cell तो मैंने आपको बताया हुआ था कि BCC अगर दिया हो तो उसमें बताया गया था कि जो number आप जो items होते हैं वो कहां पर present होगे corner पर present होगे ठीक है तो items are present at the corner and one items are present at the center of the unit cell ठीक है तो body centered में हमने division में देखा था कि body centered है तो कह रहा है body के center में उसके center में आ जाएगा और उसके बाद cubic unit cell है तो 8 corner तो होने ही होने है तो इसके लिए अगर हम देखेंगे तो हम कह सकते हैं कि हमारे पास यह है आपका unit cell है पर यहाँ पर बात करें तुर इकृतने siesτο होते है कोनगे ही हम बेहरा इसका eight senior добр AT उनका contribution कितना हो जाएगा ओन बाई यह होगा टीक है तो फो यहां पर यहां बहुँट है 1- γार्ण कितना हो जाएगा is वहीं पर देखें, देखें कैसे लिखना है, in body centered, यह cubic unit cell, the constituent particles are present at 8 corners, तो कितने corners होते हैं, 8 पर present होगा, and one item at the center of the unit cell, तो एक item कहां पर present होता है, वो item के, कैसे हैं, unit cell के center में present होता है, तो इसके लिए हम अगर देखें, तो hence the number of item in BCC, तो number of item को किसे represent करेंगे, तो यहां पर बात करेंगे, तो हमारे पास corners कितने हैं, 8 corners हो जाएगा, into क्या हो जाएगा, इसका क्या होगा, contribution हो जाएगा, क्या हो जाएगा, contribution हो जाएगा, per item हो जाएगा, और इसके बाद बात करेंगे, तो one item कहाँ पे है center पे है तो इसका contribution कितना हो जाएगा one हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो one eight into one by eight हो जाएगा और plus one हो जाएगा तो इसको cancel out करोगे तो one plus one equal to कितना हो जाएगा पर two हो जाएगा तो लिसकते हैं हैंस in bcc the number of item is the number of item is worth तो number of item कितना जाएगा one जाएगा ठीक है अब उसके बाद अगर बात करें तो अगला है आपका face centered unit cell तो face centered cubic unit cell में अगर बात करें तो number of item जो होते हैं ठीक है तो number items कहां present होंगे तो पहली बात तो unit cell है तो corner पे होगा उसके बाद जो है face है तो इसका मदलब क्या होगा वो आपका face center पे present होगा देखे कहा रहा आप face center पे यहाँ जो items होंगे कुछ face center पे present होगे तो यहाँ पर बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं जिसे हमारे पास क corner पे present होगा तो यहाँ देख रहे हैं आपका corner हो जाएगा ठीक है यहाँ हो गया corner ठीक है इसका contribution कितना हो जाएगा one by eight का उसके बाद जो है face है तो face में अगर बात करें तो किने faces होते है six faces होते हैं जिसे मालजी हमारे पास left है यह हो गया right हो जाएगा यह top हो जाएगा यह bottom हो जागा 50 हो जाएगा और एक सेकेंड हो जाएगा ठीक है तो अगर हम बात करें तो यहां पर देखिए अगर face पर यहां पर यह पर एडिक है तो यहां पर हम यूनिट जनरेट कर देते हैं इस टाइब से ठीक है तो हमें कह सकते हैं इसके ऊपर भी बना सकते हो तो यह अगर सपोज करें हमारे पास क्या है एक छट लगा हुआ छट में जो कह सकते हैं इस सीलिंग है तो जो कह सकते हैं कि छट है सीलिंग ठीक है तो इसमें अगर हम बात करें तो यह जो होगा यह ऊपर वाले कमरे के लिए भी और नीचे वाले कमरे के लिए ठीक है तो यहां पर फस रूपर और आइज बेलाज कर सकते हैं ग्राउंड फ्लोर दोनों के लिए कंट्रिविट करेगा तो इसमें हम बात करेंगे कि अगर यहां पर हमने कोई इंट लगा दिया यह कोई आटम लगा दि कर दिक अगर कोई आटम जो हो कारणर फिजंट है तो इसका कंटी संग प्रजेंट है तो वह क्या हो जाएगा 1 by 2 हो जाएगा तो प्रह रहा है इन-प्रेज सेंटर के जिए एट कॉर्णर एंड को ऑंड इन-6 आइटम्स आइट अर प्रेजट वृज़स एटेज सब्दा क्यूव टीक है तो फेज पेशट के सबस्क्ते हैं इसक्स प्रेज कहा पे in yesc, sorry, यहाँ पर fcc रहेगा, face centered है, तो fcc, equal, z equal to कितना हो जाएगा, तो corner कितना होगा, 1 by 8 हो जाएगा, तो 8 into 1 by 8, यहाँ लिष सकते हैं, at corner, यह आपको कहां से मिल जाएगा, corner, ठीक है, और प्लस अगर बात करें तो अगला क्या है आपका faces है तो कितने faces हैं 6 faces हैं और एक का contribution कितना हो जाएगा 1 by 2 तो यहाँ पर आप लिश सकते हैं 1 by 2 1 by 2 1 by 2 इस टैब से तो 1 by 2 हो जाएगा ठीक है तो यह कहा हो जाएगा आएट faces तो यह faces से हो जाएगा तो अगर हम इसको cancel out करते हैं तो इसका हो जाएगा 1 और इसको cancel out करोगे तो हो जाएगा आपका 3 तो 3 1 कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा ठीक है तो हम ले सकते हैं therefore therefore number of item in कि यह जाएगा आपका नमबर आप किन्दे हो जाएगे यह कोईशन जो है अगर आप बात करें बी सी सी तो भी सी सी जो है आपका यह बहुत ज्यादा पूचा हुआ है 2008 से 8 ये पूचा है 9 पूचा है 10 पूचा हुआ 11 भी पूचा पिर उसके बाद 14 में पूचा हुआ है ठीक है और इसमें कुछ नुमेरिकल बेस्ट खषेशन आ सकते हैं तो उसको देखते हैं कि कैसे इस से कोषेशन हम टैगल कर सकते हैं तो अगला ही क्वेशन है आपका थो थाओजन्ट 2011 में कोषण पुछा हुआ था तो इसमें देख रहे हैं 2011 में एक वेशन आया हुआ है की तेटेखें कि आ करें व्यां किस्टलाइजाजिज वित किूंब structure, cubic structure in which gold item occupy the corners. कह रहा है कि हमारे पास कोई alloy, alloy means there, alloy means क्या होता है, mixture of metal,既़ है, homogenous mixture of metal are called alloy, तो इसमें कह रहा है, आपका gold है and cadmium है, तो इसमें जो mixture is metal, कोई सा गोल है and cadmium है, but कह रहा है, इसमें देखे, किछे largest भी थे, यह cubic structure, करता है अब उसमें नहीं बतारहा कूँ है अगी समझ में आगे में समें आगे आगा एन घा Commerce और Бाश कर्द कर ना यह तो कहाँ बात करें तो इस को बड़ा है काड़ मियम डिज्पर एक भी इस यह अपने से जुर्थ एस एंटर बें प्रिजेंट है तो कहरा है assign formula for the this alloy एलाई के लिए कहरा कि formula आप define करिए तो हम एक है सकते हैं in alloy in alloy cubic unit cell unit cell ठीक है AU present at AU present at corner कहां पर present है corner पर present है के लिए present at corner present at corner ठीक है hence number of item number of AU item gold item equal to कितना हाजागा 8 corner है उसका contribution कितना हो जाएगा 1 by 8 हो जाएगा pencil out करेंगे तो 1 हो जाएगा ठीक है तो यहां बली सकते हैं hence number of AU item is 1 ठीक है कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा अब उसके बाद अगर हम बात करें तो यहां पर देख रहे हैं कि hence number of number of AU item is 1 ठीक है number of AU AU item कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा ठीक है अब उसके बाद अगर बात करें तो यहां पर देखें कहरा है उसके बाद cadmium item fit into the face center तो cadmium item कहां पर है face पर है तो लिए सकते हैं cadmium present at the center of face faces of cubic unit cell cubic unit cell clear hence number of number of cd atom atom in unit cell वह जाएगा आप FCC भी लिए सकते हैं unit cell equal to कितना हो जाएगा आपका कितने faces हैं six faces हैं और इसका contribution कितना है one by two है तो कितना हो जायगा आपका cancel out करेंगे तो हो जाएगा आपका 3 तो कितना हो जाएगा आपका 3 हो जाएगा ठीक है तो हम एक कर सकते हैं कि therefore therefore the formula of the formula of alloy is ठीक है कितना हो जाएगा तो आप यहां पर देख रहे हैं तो आपका है आप यह यू का कितना है आपका 1, cd का कितना है आपका 3 तो यहां base में लिख लेंगे या फिर क्या लिख सकते हैं आप इसका फार्मूला क्या जाएगा आपका ए यू सीडी 3 हो जाएगा तो इस टाइब से क्वेश्चन को करना था यह वन मार्स क्वेश्चन आया हो था 2011 में ठीक है हम बात करते हैं ncrt के क्वेश्चन के तो यहां पर देखे एक्सरसाइज में आपका क्वेश्चन दिया हुआ है तो पी ऑन क्युओ जो क्या है अब का पी अड क्यूओ थे टिक्या है ऐटम आफ क्यूओ अर अड़ जा और आइट आपे कुछ गवर्ड हो गया Q R at the corner of the Q ठीक है तो ये corner पे रहेगा corner of the Q and P at the body center P कहाँ पे है body center पे है what is the formula of the compound तो इसका formula क्या होगा and इसे पूछा what are the coordination number of P and Q ठीक है इसका coordination number तो कह रहाँ P कहाँ पे present है आपका तो ध्यान में रखेंगे P कहाँ पे present है कह रहा है corner पे है Q जो है corner पे है and P कहाँ पे है body center पे है तो यहाँ पर हम लिख सकते है इसका solution तो solution में क्या लिख सकते हैं कि the item the item qr present qr present at the corner at the corner कितने 8 at the 8 corners of the q of the q ठीक है तो लिख सकते हैं कि number of number of q item equal to कितना हो जाएगा तो number of q item जो हो जाएगा यह 8 corner होता है इसका contribution कितना हो जाएगा 8 हो जाएगा तो हम कसके हैं cancel out करोगी कितना जाएगा वो जाएगा थीक है तो इसका कितना item आ जाएगा थीक है अब उसके बाद अगर बात करें तो यहांप अगर बात करें तो पी अच्टम यहांप लिख सकते हैं the item p are present at present at the body center body center of the cube all the cube, TOMORROW, P's the volume Evalえ, what is the formula of compound garderobus? पाउंड एक्वल टू कितना हो जाएगा तो यहां पर वन आ गया यह भी वन आ जाएगा ठीक है तो यहां पर फार्मूला पी है तो पी लिसकते वन और क्यों भी क्या वन तो पी क्यों हो जागा अब अगला दो देखें कोईशन दिया हुआट आर दा क्वाडिनेशन नंबर क क्या होगा कि अगर कोई एटम्स है ठीक है अभी हम लोग इसका डिफिनिशन आगे हम लोग देखेंगे पूरा इसके बारे में डिस्क्राइब करेंगे तो यहां पर हम थोड़ा सद्ध्यान में रिखें कोई आटम्स जो है वो कितने आटम्स के साथ क्या करता है वो टैच म नमबर बोलेंगे तो इसमें जो है क्लोदिनियंसं नमबर कितना होता है इसका मदलब क्या है कि इसका है कि जो आटम होता है वो 8 इक ही ?, एक अगर इस वीडियो में कहीं भी प्रावलों नहीं समझ में आ रहा है तो आप कमेंट कर सकते हैं और कुछ क्वेश्चन है तो उसे आप पूछ सकते हैं तो मिलते हैं नेक्ट वीडियो में कुछ और नए टॉपिक के साथ जय हैं